तो दोस्तों आ गए हम लोग आपके पास अपने ईयरबड्स के रिव्यूज़ को लेके। तो जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में कहा था कि मैं इसका एक अच्छा सा रिव्यू लेके आऊँगा, मैंने इसको तीन चार दिन यूज़ किया और उसके बाद मैं इसको रिव्यू लेके आया हूँ। तो चलिए अब शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या है इसके स्पेक्स और क्या है इसके रिव्यूज़ और कैसा रहा है मेरा एक हफ्ते का एक्सपीरियंस। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जो पहली जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी उसकी ये लगी कि ये जो है आपके कान में बहुत ही स्नग फिट होता है और ये साइज़ में काफ़ी छोटा है कंपैरेटिवली कोई भी अदर इसका कॉम्पिटिटर हो। मान के चलिए आप अगर बोस से कंपेयर कर रहे हैं, आप सोनी के किसी भी हेडसेट से कंपेयर, earbud से कंपेयर कर रहे हैं, आप samsung के earbud से कंपेयर कर रहे हैं, आप एप्पल के earbud से कंपेयर कर रहे हैं, तो इसका साइज़ काफ़ी छोटा है। और जब ये आपके कानों में फिट होता है तो ये देखिए ये एकदम उसमें घुल मिल सा जाता है और पता नहीं लगता कि आपने कुछ ऐसा कुछ हैवी सा पहन रखा है। तो मेरा जो लेने का कंसर्न था वो मेन कंसर्न यही था कि मेरे को ये छोटा चाहिए था ताकि ये कानों में एकदम बड़ा बड़ा सा दिखे ना। दूसरी जो इसमें जो काफ़ी अच्छी चीज़ है कि एक तो पहली चीज़ की बहुत ही सिक्योर फिट है। अगर आपने इसको सेट कर लिया तो ये आपके कानों से गिरने वाला नहीं है, आप चाहे जो कर लीजिए, आप चल रहे हैं, आप जॉग कर रहे हैं, ये आपके कान से नहीं गिरेगा। दूसरी जो फिर जो इसकी बहुत अच्छी जो एक मुझे चीज़ लगी कि जैसे कि इसमें जो चार माइक्रोफोन्स हैं उनसे इसकी कॉलिंग क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। मैंने samsung का भी यूज़ किया हुआ है, एज़ कंपेयर टू samsung ये इसकी कॉलिंग क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। हाँ, बैटरी लाइफ के अब इसके कॉम्पिटिटर काफ़ी आ गए हैं, जैसे अभी सोनी ने भी अपना रिसेंटली एक लॉन्च किया है तो उसकी बैटरी लाइफ नो डाउट इससे अच्छी है, बट उसका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। तो अगर आपको चाहिए कि बैटरी लाइफ आप थोड़ा सा कम लेके आप साइज़ से अगर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हो तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। दूसरा, अगर आपको बैटरी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, आपको बैटरी लाइफ अच्छी चाहिए, चाहे वो बड़ा हो चाहे छोटा हो, तो आप सोनी की तरफ भी जा सकते हैं, नो डाउट बहुत अच्छा है सोनी भी और ये भी। अभी इसकी बात करते हैं कि इसकी बैटरी लाइफ कितनी है। तो दोस्तों बैटरी लाइफ जो मुझे मिली इसकी कॉलिंग पे मैंने ढाई तीन घंटे तक तो टेस्ट किया, फिर उसके बाद मेरे में हिम्मत नहीं बची कि मैं इसको टेस्ट करूं और देखूं कि क्या क्या बैटरी लाइफ इसमें मेरे को मिल रही है। बट हाँ, ढाई तीन घंटे चार घंटे बहुत ईजिली चला बिना किसी प्रॉब्लम के, क्योंकि इतने मैं फ़ोन पे बात नहीं करता हूँ तो बस करना पड़ा वन टू थ्री डायल करके उधर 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 उधर, तो मतलब ऐसा ओवरऑल ढाई तीन घंटे चार घंटे तक तो बिना किसी दिक्कत के ये चला। अभी बात करते हैं कि नॉर्मल डेली यूसेज के अगर हिसाब से बात करें तो सात घंटे तो क्या, ये तो दस घंटे चला। मतलब मैं अगर अपना बताऊं तो मतलब ये एक उन्होंने जो टेस्ट किया है वो सॉन्ग्स पे और उस पर साढ़े सात घंटे का जो बैटरी बैकअप बता रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा चलता है ये, साढ़े सात घंटे से कहीं ज़्यादा चला। नॉर्मल आप म्यूज़िक सुनना, आपका कॉल आना, मूवी देखना, इन सारी चीज़ों पे ये दस घंटे के अप्रॉक्सीमेटली बहुत ईजिली चला। जैसा कि इसके केस के साथ ये ट्वेंटी एट आवर्स का बैकअप देता है, तो हाँ केस के साथ ये ट्वेंटी आवर्स का बहुत ईजिली देगा, इवन उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही देने वाला है, क्योंकि फाइव पॉइंट ज़ीरो इसमें इस्तेमाल हुआ है तो इससे इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है। जैसे फ़ोन अगर मेरा अंदर पड़ा हुआ है और मैं ऐसे बात करते करते बाहर भी चला जाता हूँ तो कोई कटने की आवाज़ और कोई ऐसा रोबोटिक आवाज़ नहीं आती है।
फिर है I P fifty five rated है, दो साल की वारंटी इसमें पूरी आपको मिलती है कि डस्ट और आपका वाटर प्रूफ है ये, तो इसमें दो साल की देते हैं, बाकी कंपनीज एक साल की दे रही हैं, बट ठीक है। अभी एक्चुअली मैंने इसका पूरा नोट्स बना लिया है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फीचर्स थे, तो मैंने कि इतना तो मैं भूल जाऊंगा यार, है ना, तो इसलिए मैंने इसको नोट्स बना लिए थे। बाकी जो है इसमें ईयर थ्रू का ऑप्शन है, ईयर थ्रू के ऑप्शन सारे ही कोई दे रहे हैं, बट जो इसका ईयर थ्रू का ऑप्शन है वो भी तो काफ़ी अच्छा है क्योंकि चार माइक्स हैं तो उससे आपको एक ईयर थ्रू का ऑप्शन बहुत अच्छा मिल जाता है। बाहर की आवाज़ सारी वो आपको बाईपास करके कानों में दे देगा, आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपने इसको पहन भी रखा है कि नहीं। फिर है कि जो अगर मैं अब इसकी बात करता हूँ ऑडियो क्वालिटी की, तो अगर आदमी पंद्रह हज़ार रुपये खर्च रहा है तो वो जाहिर सी बात है ऑडियो, ऑडियो क्वालिटी बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्सपेक्ट करेगा, तो वो उसमें इसमें आपको मिलती है। इसका जो बास है वो नो डाउट काफ़ी अच्छा है, बट हाँ जो मिड रेंज है वो भी काफ़ी अच्छी है कि आपको एक बैलेंस जो मिलता है इसमें ऑडियो का, वोकल्स का, आपको बास का, ट्रिबल का, तो वो काफ़ी अच्छा मिलता है। तो मुझे ओवरऑल परफॉर्मेंस इसकी नो डाउट बहुत अच्छी लगी और इसके कॉम्पिटिटर से। फिर बात करते हैं कि इसमें आप ये जो है सारे ही आपके जितने भी अलेक्सा है, सीरी है, गूगल है, सबके साथ ही काम करता है। राइट बटन, राइट हेडसेट को आप दबा के टैप करके थोड़ी देर रखेंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो भी आपका फ़ोन जो सपोर्ट कर रहा होगा, एप्पल होगा तो सीरी, samsung होगा तो बिक्सबी, जो भी होएगा वो इसको कर लेगा रिकग्नाइज, और जो भी आप बोलेंगे वो आपका काम कर देगा। फिर बात आती है इसका जो मुझे एक थोड़ा सा बहुत ही अच्छा फीचर लगा कि आप इसको दो डिवाइसेस में कनेक्ट कर रखते हैं। जैसे कि मैं यूजुअली अपने इसको फ़ोन में कनेक्ट करके रखता था, बट मैं कभी मूवी देख रहा हूँ आईपैड पे, तो इसको मैंने आईपैड पे भी कनेक्ट कर लिया था। तो जैसे ही मैं मूवी देखता था ये अपने आप उधर से स्विच होकर इधर आ जाता था, मूवी की ऑडियो दे रहा है मेरे को। उधर अगर मेरे पे कॉल आई तो ये पॉज हो जाता था, मेरा आईपैड पे मूवी भी पॉज हो जाती थी, और कॉल रिसीव करिए, कॉल कट करिए, तो वो तुरंत इसको ओवरसिंक कर देता है कि तुरंत आप आईपैड पे जा सकते हैं, आईपैड की आपकी मूवी चलाने लगेगा ये। एक जो काफ़ी अच्छा फीचर लगा कि आपने जैसे मान लीजिए दोनों कानों में इसको पहन रखा हुआ है और आपने किसी कोई किसी ने कुछ बोला और आपने इसको कानों से निकाला, तो अगर आपका गाना चल रहा है तो वो पॉज हो जाएगा अगर आपने एक कान से इसको निकाल दिया तो। ये भी काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे। तो ओवरऑल इसमें जो फीचर्स थे वो तो काफ़ी अच्छे हैं, बट जो मेन जो इसका पर्पज़ है कि अच्छी बैटरी लाइफ अलॉन्ग विथ अच्छा वॉइस ऑडियो क्वालिटी, तो वो दोनों चीज़ इसमें आपको मिल जाती है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।